जी दोस्तों तलबा वा तालिबात असलाम वालेकुम आज की किलास में आप लोगों का विलकम है खैर मकदम है आज हम लोगों की इंगलिश लेंग्विज की दोसरे चैप्टर की किलास है जैसे की आप सलेबस देख रहे हैं स्क्रीन पे आपका टी अस्टेट का सलेबस दिया गया है चाहें पेपर फस्ट हो चाहें पेपर सिकंड हो दोनों में दोसरा क्या है टेंसेस टेंसेस जिसको बारे में हमने पढ़ रखा है पहले भी टेंसेस जिसको आप कहते हैं जमाना आज हम देखेंगे टेंसेस की कितनी किसमें हैं फिर जो टेंसेस की तीनों किसमें है य इससे मुतालिक आपके T.S.T. में किस तरह के सवालात पूछे जाते हैं, किस तरह से सवालात आते हैं, उनको भी आखिर में हम लोग मोग टेश्ट के तोर पे उसको भी देखेंगे, ताकि जो कुछ हम टेंस में सीखेंगे, उसको कोईस्टन के जरी अपने कंसेप्ट को पूर से पूछे जाते हैं, तो वो चीज हमें पूरी तरह किलियर हो जाती है, और हम उसमें गलती करके नहीं आते हैं, तो हमारा टारगेट है कि जो 30 नंबर का आपका, इंग्लिस लेंग्विज का 30 नंबर का आएगा, हम 30 में 30 हासिल करेंगे, चलिए, आगे चलते हैं, देखिए आपका सलेबस दिया गया है, इसमें दोस्तरा टेंसेज हैं, जिसको हम कहेंगे उर्दू में क्या, जमाने, अब आगे चलते हैं, देखिए जो सलाइड आपको दिख रही है, निजाम अकेडमी डबल टू करके टेलिग्राम चैनल है, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इस से अगर आप जुड़े नहीं हैं, तो आप क्लिक करके वहां से जुड़ जाईए, आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंड करें, कोई भी आपके पास मश्वेरा है, आप उसको कमेंड बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है, उर्दू मीडियम के स्टूडेंट आपको पता है, उसमें इंगलिश लैंगवे जो 30 नंबर के आती है, यह आपकी कमपलसर ही है, आपने जो है, पहली जुबान क्या लिए ही उर्दू, उसकी भी किलास है, इसी चैनल के जरीए चल रही है, ठीक है, आगे चलिए, अब हम द छोड़ा सा डिफिनेशन यानि उसकी तारीफ देख लेते हैं, it is the form of a verb which shows the time of an action, यह क्या है, टेंस क्या है, यह वर्ब यानि फेल की एक शकल है, जो कि किस चीज को देखाती है, जो कि time of an action, जो कि कोई आमल हुआ है, कोई action हुआ है, उसके time के बारे में टेंस जो है, बतात और यह चीज भी बताता है, कोई भी काम, कोई भी action किस time complete हुआ है, पहले हो चुका है, क्या अभी चल रहा है, या आगे future में होगा, इसके बारे में क्या आपका बताएगा, जमाना बताता है, अब देखिए जो tenses है, आपको पता है, इंग्लिस वर्ड है, इंग्लिस के अक टेंस का लेटिन का वर्ड किस से बना है, टेंपस से बना है, जिसका माना होता है time, टाइम, टाइम जिसको आप क्या कहते हैं, वक्त के नाम से जानते हैं, आगे हम देखें कि tenses की किसमे कितनी हैं, there are three main kinds of tenses in English, या इंग्लिस जुबान में, tenses की किसमे कितनी हैं, तीन हैं, तीन जमाना पाए जाते हैं आप उर्दू में भी पढ़े होंगे तीन जमाना पाए जाते हैं पहला है पिर्जेंटेंस जिसको हम कहते हैं क्या पिर्जेंट को क्या कहते हैं जमाने हाल क्या कहते हैं जमाने हाल अपने पढ़ रखा होगा जमाने हाल हो गया देखिए उर्दू में लेकर इसलिए चल ले हैं ताकि आपका दोनों का इसलिए किलियर हो जाए पास टेंस जिसको हम क्या कहते हैं जमाने माजी इंशालला इसके बाद इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी ठीक है टेंस में जमाने मुस्तक्बिल कि जमाने तो कि मुस्तक्बिल देखिए उसको मैं अभी चाहों तो हिंदी में बता सकता हूं लकिन हिंदी में बताने का कोई नहीं है जैसे इसको वर्तमान काल कहते हैं इसको क्या कहेंगे इसको कहेंगे भविष्ट काल इसको कहेंगे भूत काल इसको कहेंगे फ्यूचर को क्या कहेंगे भविष्ट काल और पास्ट को क्या कहते हैं जमाने माजी को यानि भूत काल लेकिन उसमें हमें नहीं पढ़ेंगे मैं उर्दू मीडियम के स्टुडेंट को target करके पढ़ा रहा हूँ इसलिए आपको उर्दू में भी बताता चलना हूँ ठीक है अगर कोई हिंदी का है तो बताएगा तो मैं हिंदी में भी उस टर्म को बता दूँगा चली आगे चली पहला है पहले तीन किसमें हुई यानी present, past, future फिर हर एक की चार-चार किसमें चार-चार फॉर्म यानी चार-चार शकले निकलती है पहला क्या है simple, simple को हम क्या जानेंगे जैसे हम कहते हैं मुतलख, उर्दू में का पढ़ते होंगे, मुतलख पहला simple हो गया, दोसरा continuous, continuous यानी कोई चीज मुसलसल चल लही हो जिसको हम उर्दु में देखेंगे इस्तिमरारी के नाम से जानते हैं कोई चीज इस्तिमरार के साथ चल लगातार तीसरा क्या है आपका perfect perfect मतलब होता है कामिल मुकमल कामिल मुकमल के लिए क्या आता है perfect अभी तो हम सी वर्ड माना देख रहे हैं अभी देख रहे हैं सबकी definition perfect continuous यानि मुकम्मल इस्तिम्रारी क्या मुकम्मल इस्तिम्रारी चार हो गए अब हरे को देख लेते हैं simple क्या कहते हैं it simplified states and action यह बस यह बताता है कोई चीज simple में कोई action हुआ है continuous continuous क्या बताएगा कोई action यानि लगातार यानि इस्तिम्रार के साथ कोई action अगर चला है तो उसको continuous कहते हैं this indicate that the action action का मतलब आमल जिसको हिंदी क्या कहेंगे किरिया the action is complete at the time of speaking ठीक है आगे है perfect it indicates that the action is complete यानि जिस टाइम लफस बोला जाता है यानि perfect tense जब इस्तिमाल किया जाता है उस time वो काम हो चुका होता है continuous में जिस time बोला जाता है वो काम क्या है जारी रहता है वो आमल क्या है जारी रहता है और perfect continuous यानि पिछले समय से पिछले वक्त से अब तक ओ टाइम ओ चीज जारी है आगे हम देखेंगे थोड़ा और तफसील से उसको सबसे पहले आप देखते हैं अब पता चल गया पहले तीन किसमे हैं फिर हर एक के चार फार्म आते हैं ठीक है तो टोटल कितने हो गये पहले तीन है तीन के चार फार्म है चार इंटू फोर यानि बारा बारा शकलें पूरी होंगी इसकी सबको हम लोग देखेंगे फिर आखिर में पिवाई की यानि हम मोक्तिस देखेंगे किस तरह से सवालात आपके बनेंगे पहला क्या है प्रिजेंट टेंज यानि जमाने क्या हाल प्रिजेंट टेंज यानि जमाने हाल में कोई action हुआ है कोई आमल हुआ है जैसे I write यानि मैं लिखता हूँ I love यानि मैं प्यार करता हूँ मैं मुहबद करता हूँ ठीक है I love ठीक है दोनों किसकी मिसाल है present tense की आगे हम देखेंगे forms of present tense present tense की अब चार किसमें है पहली है present simple पहला क्या है present simple simple क्या बताएगा it is used to express a habitual action यानि present simple में कोई चीज यानि आदतन अगर कोई चीज वाकि हो रही है उसको बयान करने के लिए क्या यूज करते हैं हम present simple यूज करते हैं या general truth या ऐसी चीज है जो बिलकुल fact है उसको जब हम बयान करेंगे तो क्या करेंगे present simple में उसको बयान करेंगे जैसे she eats an apple वह एक apple खाती है एक hybrid हो सकता है daily एक apple खाती हो तो क्या है एक present sense को यानि एक habitual चीज को बताती है या एक सच्चाई को भी एक sentence बताएगा present continuous continuous को मैं पहले बताया था यह इस्तेमरारी के माने में आता है it is used for an action going on at the time of speaking यानि जिस टाइम आप बोल रहे हैं उस टाइम वो आमल जारी रहता है जैसे she is eating an apple वह एक apple खा रही है आपके सामने कोई लड़की बैठ करके apple खा रही है अभी खाना खतम नहीं अभी खा ही रही खाना जारी है उस टाइम अगर आप यूज करेंगे तो present continuous का यूज करेंगे क्या है she is eating an apple वह एक से खा रही है समझ में आ गया समझ में आ रहा है तो जरूर एक मर्तवा लाइक करें और comment box में भी बताएं ठीक है आगे चलते हैं अब हम देखेंगे दो हो गया तीसरा क्या है present perfect perfect क्या बताएगा जो मुकमल होता है it is used to indicate completed activities in the immediate past यानि यह बताता है अभी अभी हाल या past में कोई activity पूरी हुई है यह क्या बताएगा perfect जैसे she has eaten an apple वह एक सेब खा चुकी है ठीक है जिस time बोला जा रहा है उस time वो सेब खा करके finish कर चुकी है उस time जब बोलेंगे तो क्या करेंगे a present perfect का use करेंगे आगे क्या है present perfect continuous का use करते हैं क्या it is used for an action which began at some time in the past and is still continuing यानि यह बताता है कि कोई action past में यानि पहले माजी में पहले हुआ है लेकिन अभी जिस time बोला जा रहा है अब तक वो आमल जा रही यानि पास्ट से अब तक वो चीज जा रही है जैसे she has been eating an apple वह एक से खा रही यानि पहले से खा रही थी लेकिन जब बोला जा रहा है अब भी खा रही है अक्सर आप देखेंगे जो ही present perfect continuous में आखिर में time आता है या तो far आएगा या तो since since आपको पता है अगर आप point of time के लिए since यूज करते हैं far किसके लिए यूज करते हैं जो point of time नहीं होता है जैसे कहा since since जैसे कहेंगे कि she has been eating an apple ठीक है for two hours यानि दो घंटे से ठीक है तो इसमें अक्सर since या for का use किया जाता इस चीज को आप जहन में रखिएगा अब हम present tense यानि जमाने हाल पूरा हो गया दोसरा क्या है दोसरा आपका जमाने माजी है अब जमाने माजी की भी चारो किसमें है कैसे the past tense our diet refers to past time is used to be in a past tense जैसे I wrote मैं लिखा जिस time बोला गया उस time लिख चुका है I loved मैंने प्यार किया आगे देखिए forms आप past tense की शकलें देखते हैं पहला क्या है past simple इसमें भी simple आएगा continuous आएगा perfect आएगा और perfect continuous आएगा past simple it is used to indicate an action completed in the past यानी c8 आएपल उसने एक से खाया जिस time बोला गया वो खाके past continuous क्या है it is used to denote an action going on at some time in the past यानी जब बोला गया यानी पास में कुछ time तक वो आमल अगर जारी रहेगा तो past continuous का use करते हैं जैसे she was eating an apple वह एक सेब खा रही थी ठीक है यानी past में कोई चीज continuous आनी बहुत देर तक वो आमल कर रहे थी आगे हम देखेंगे past perfect का use करते हैं it describes an action completed before a certain moment in the past यह बताता है कि अभी past में हालिया में कोई आमल मुकमल हो चुका है जैसे she had eaten an apple वह एक सेब खा चुकी थी ठीक है अक्सर इसमें क्या होता है दो आमल कभी कभी होता थीक है दो आमल में से एक जो पहले होता उसको पहले यूजь करते हैं जो बाद में होता उसको बाद में उसको बाद में उसकरते है Ingall आगे हम मिषाल में देखेंगे आपके जो मोकतेश है उसमें दिया गया है उसमें हम समझाएंगे जाएंगे पास्ट पर्फेक्ट कॉंटिनिवस इट इस उस्ट फॉर और एक्षन डेट बिगें विफोर असर्टेन पॉइंट इन पास्ट एंड कॉंटिनूड अप्टू डाइट टाइम यानि पास्ट में शुरू हुआ है लेकिन जब जिस टाइम बोला जा रहा है अब तक पॉप कांटिनिवस चलता रहा हूँ अमल उसके लिए पास्ट पर्फेक्ट कांटिनिवस का यूज करते हैं जैसे शी है बीटिन आइन आपल वह एक सेव खा रही थी ठीक है अब कर सकते हैं पर तो आवर दो घंटे से खा रही थी ठीक है या सिंस स्टर्डेय यानि कल से खा रही थी ठीक है आगे हम फ्यूटर देखते हैं the future tense our of diet refers to future tense is said to be in the future tense यानि इसमें बताता है कि कोयांवल क्या है आगे जाकर के होगा अभी हुआ नहीं लेकिन आगे होगा अब इसके भी चार शकले होती है पहला future simple इट इंडिकेट इस एक्षन विच विछ विल हैपन इन दा फ्यूचर जो की future में वाक्ते होगा जैसे शी विल इट एन आइपल ओ एक सेव खाएगी आगे खाएगी ठीक है आगे है फ्यूचर कांटिनिवस क्या है इट देनोर्स एन आएक्शन is going on at some point in the future यह बताता है कि कोई चीज जो है फ्यूचर में लगातार जारी रहेगा जैसे शी विल इट एन आइपल वह एक सेव खाती रहेगी ठीक है आगे है फ्यूचर पर्फेक्ट क्या है इट इस यूच्ट to indicate an action that will be completed by a certain future time देखे उसमें क्या था विल का यूज था और इसमें क्या है continuous में विल के साथ वी वर्ब की थार्ट पामाती है ठीक है और फ्यूचर पर्फेक्ट क्या है it is used to indicate an action that will be completed by a certain future time जैसे she will have been eaten an apple वह एक सेव खा रही होगी आगे time दिया रहता है ठीक है अब देखिए आगे क्या है फ्यूचर पर्फेक्ट वाला क्या है she will have eaten an apple वह एक सेव खा चुकी होगी ठीक है यानि आगे फ्यूचर में कोई आमल कर चुकी होगी अब हम देखिएंगे future perfect continuous में क्या है it is used to indicate an action which will be in progress or a period of time that will end in the future यानि आखिर में future में period of time वह आमल प्रोसेस वह आमल जो है जारी रहेगा मुसलसल यैसे she will have been eating an apple इसमें आखिर में time दिया गया जाता है ठीक है she will have been eaten an apple वह एक सेव खा रही होगी ठीक है आगे time दिया जाएगा यानि for two hour ठीक है आया देंगे since देंगे since seven o'clock ठीक है इस तरह से दिया जाएगा अब हम थोड़ा सा exercise करते हैं यह तो हमने एक जलक देख ली सारे टेंसेस ली अब देखे एक एक टेंस को बारीकी से पढ़ाया जाए तो इतना time नहीं है हमें देखना है कि आपके exam में टी ए स्टेट में टेंसेस से किस तरह से सवालात पूछे जाते हैं ठीक है हमें पता चल गया कि तीन है जमाने हाल एक तो है present tense एक है past जमाने माजी future जमाने मुस्तक्विल फिर हर एक की चार पिसम है यानि simple है continuous है perfect है perfect continuous है simple को कभी-कभी आप जो है indefinite भी कहते हैं ठीक है अब हम देखेंगे किस तरह से हमारे सवालात आते हैं क्या देखेंगे किस तरह से सवालात आते हैं आगे है choose the correct verb form from these in the bracket bracket में से हमें correct verb use करना इसमें हम थोड़ा सा grammar भी बताते चलेंगे हर एक exercise में ताकि concept clear होता जाए जैसे I have I had ten last night ठीक है अब है एक reach एक है reached I have अब reach आएगा reached आएगा देखें इस चीज़ को अपने जहन में बिठा लीजिए कहीं भी option में हैज आ गया या हैब आ गया या हैड आ गया अगर ये तीनु आ गये इसके बाद verb की third form लगती है क्या लगती है third form पास्ट पार्टिसिपल लगता है ठीक है यानि perfect वाला यूज करते हैं जैसे आप पढ़ें reach, reached, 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 reached इस तरह से आप पढ़ें होंगे तो अगर हमने हैब देख लिया है तो हम आख बंद करके कह देंगे यहां reach नहीं आएगा क्योंकि reach कब आता है present, present tense में आता है present simple में आता है ठीक है तो आई हैब, हैब लगते ही फोरण हम कहेंगे reached आएगा तो इस तरह का अगर आता है हैब आगया, हैड आगया या हैज आगया उसके बाद third form तलास करके लगा दीजेगा सही आएगा इंशालला, ठीक है, समझ में आया, समझ में आ रहा है, like भी करें, नए है तो चैनल को subscribe भी कर लें आगे है she did, अब इसमें एक काईदा आपको मैं बता दूँ, एडिड किसके लिए खास है, डिड जो है past simple का auxiliary वर्ब है, यानि helping वर्ब है, past में वर्ब की second form यूज होती है, क्या यूज होती है, second form, ठीक है, अब लेकिन अगर helping verb आ गया, जैसे present का helping verb क्या है, do या does, एक किसका helping verb है, present tense का, और इसका helping verb यानि past का क्या है, डिड है, डिड है, लेकिन अगर किसी sentence में डिड आ गया, डिड के बाद, वर्ब की जो first, second form past में यूज होती है, वो second में वो first में बदल जाएगी, यानि second form किस में बदल जाएगी, यह first में बदल जाएगी, अब she did, अगर negative बनाते हैं, तब भी did लाते हैं, interrogative बनाते हैं, तब भी did लाते हैं, helping verb को पहले ले आते हैं, तो क्या है she did, dash my jokes yesterday, अब she did not like या not like दाएगा, मैंने पहले बता दिया, अगर helping verb आ गया पहले, क्या, चाहे do या does आ गया, या helping verb में did आ गया, उसके बाद verb की first form हमेशा याद रखिएगा, इस तरह से exercise में मैं आपको concept clear करा रहा हूं, नई तो tense पूरा पढ़ाता तो दो-तीन दिन लग जाता पूरा tense पढ़ाने में, बस हमें देखना है किस तरह से आपके सवालात आते हैं, कैसे कैसे आपको clear करना है, तो do या does या did आ गया, उसके बाद verb की कौन से form आएगी, first form, तो यहां did, not, तो like आएगा कि liked आएगा, यहां like आएगा, good समझ में आ गया, यहां हमारा क्या आ गया, reached आ गया, यहां क्या आ गया, यहां like, like क्यों आया क्यों कि did है, जहां भी did आ गया, जहां भी do या does आ गया, वर्व की first form को तलास करके ठोक देंगे, सही जाएगा और कहीं अगर हैस दिख गया, हैड दिख गया, हैड दिख गया, क्या मार देंगे वर्व की third form लगा देंगे, ठीक है, समझ में आया समझ में आया तो एक मर्तवा comment box में बताएं की तरीका पढ़ाने का समझ में आ रहा है, क्योंकि अगर कोई चीज हम implement करके नहीं देखेंगे, यानि नाफिस करके नहीं, sentence में नहीं देखेंगे, तो काईदा बताने से कोई फाइदा होता नहीं, grammar सिखाने का तरीका ही यही है कि आप context में सिखाएं, यानि इंडक्टिव मेथट का इस्तेमाल करें, आगे तीसरी मिसाल देखें, दा रनर, डैस, बिफोर रीचिंग दा विनिंग पॉइंट, यारी रनर, विनिंग पॉइंट या जो उसका destination दिया गया है, वहां तक पहुँचने से पहले रनर क्या, फाल क्या है? गिरता है, फाल्स गिरता है, देखिए, एक जगाँ फाल के साथ एस है, एक जगाँ फाल के साथ क्या है? इस नहीं है, अब इस मिसाल के सरीए मैं आपको एक काईदा बताऊंगा, उसको जहन में रख लीजेगा, यह कौन सा tense है? यह आपका present inde definite, यानि present simple tense है, present simple tense का एक काईदा है कि अगर subject क्या होगा? similar होगा, क्या होगा? similar, यानि एक वाहिद होगा, या he आजाए, he क्या है? मुझकर के लिए, similar के लिए, या she आजाए, या it आजाए, या किसी का name आजाए, ये तीनों क्या है? तीनों similar हैं, इसके बाद वर्व की first form के आखिर में कहें S लगा होगा, कहीं E.S लगा होगा, इसको याद रखिए, जहन में रख लीजे, कहें S लगा होगा, कहीं E.S लग होगा, अगर ये लगा है, तो उस वही वाला आपका, वही आपका फिलेंदा blank में वही सही माना जाएगा, runner क्या है, runner एक similar है, तो fall आएगा या false आएगा, false आएगा, आख बन करके S लगाएंगे, तो ये क्या हुआ, false वाला आपका सही हो गया, ठीक है, समझ में आगया तीन आगे चलिए, चौथा क्या है, my father-me, rop, everyday, यहाँ भी, मैंने बता दिया, present simple, ये father क्या है, singular है या plural, तो बताएगा, या gives आएगा, मैं बताया, he, she, it, similar के साथ, yes, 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 आता है, तो क्या आएगा, gives आएगा, यानि, my father देते हैं, present simple क्या बताता है, या truth बताता है, या habitual आदतन, यानि, कोई ladies कह रही है, या कोई छोटा बच्चा कह रहा है, my father, मेरे पिता जी, यानि, मेरे पापा, gives देते हैं, यानि, आदतन डेली देते हैं, क्या मी, मुझे, आरूपी, एक रूपिया, एवरी डे, रोजाना, यानि, जब वो इस्कूल जाती है, डेली, उसके फादर एक रूपिया देते हैं, तो फादर क्या है, similar है, present simple, यानि, किसी की habit को बता रहे हैं, तो yes, yes वाला जो है, वर्व सही माना जाएगा, समझ में आगे है, आगे चलत करना है, इसको last को, किसी sentence में अगर last आ गया, तो last किसकी तरफ indicate करता है, last indicate करता है, past tense की जानिब, last यानि पिछले time में, पिछले वक्त में कोई incident हो चुका है, तो क्या कहेंगे, शी, गोज, एक गोज आएगा, कब, present simple, लेकिन, वाह, last week, last week, every morning, हर सुबा, last week, हर सुबा हो, school जाती है, last week जाती है, थोड़ा जुमला ही कहने में, उर्दुन देखे समझ वने आ रहा, लेकिन अगर कहेंगे, she went to school every morning last week, वो पिछले हफ्ता, school हर सुबा गई, तो last किसको indicate करेगा, past को, कहीं किसी भी sentence में, अगर last आगया, फ़रण आप past में पहुंच जाएगा, तो इसलिए go का second form क्या आएगा, जो second form यूज होता, past simple में, go का went, यानि irregular form जो आता है, go went gone, तो went क्या है, तो यहाँ went आएगा, समझ में आ गया, ठीक है, आगे चलते हैं, six number पे क्या है, dash the problem last night, फिर यहाँ last आ गया, last आ गया, तो मतलब क्या हुआ, last आने के मतलब यह हुआ, कि काम किसमें हुआ है, past tense में, हम देखेंगे इसमें जो past tense को indicate कर रहा है, वहीं आपका सही होगा, जैसे the problem, do you solve, या did you solve, देखेंगे, मैं पहले बता चुका हूँ, do या does किसका helping verb है, या आपका present का है, और did किसका है, आपका past का है, तो यहाँ last आ गया, last देखते ही हमारे दिमाग क्लिक कर गया, यहाँ फौरान बात हो रही किसकी, past की, तो फौरान क्या करेंगे, did you solve वाला सही होगा, इस तरह से analyze करके पढ़ लेंगे, तो इंशालला आप 30 में 30 marks English में लाएंगे, ठीक है, आगे देखिए, I, when I के बाद dash है, when the incident occurred, एकर्ड है, अकर्ड का मतलब क्या हुआ, past की बात हो रही है, तो पास की बात हो रही है, तो क्या आएगा इसमें, बताइए, was sleeping या slept, past continuous यह बताता है, कोई आमल future में, future कह रहे है, कोई आमल क्या है, past में लगातार चल रहा था, तो क्या कहेंगे, when the incident occurred, यानि जब हादशा हुआ, जब हादशा वाक्ते हुआ, तब क्या है, I slept, मैं सोया, यह तो समझ में नहीं रहा, I was sleeping, यानि इस्तिम्रार बताता है, I was sleeping, यानि मैं सो रहा था, कब सो रहा था, when the incident occurred, यानि मेरे सोने के दवरान कोई घटना घटी, जब घटी तो उस टाइम मैं घटना के आगे और पीछे, दोनों लगातार बहुत देर से मैं सो रहा था, तो इस तरह के जुमला आएंगे, तो अकड के बाद पता चल गया क्या आएगा, पहले हम past continuous use करेंगे, यानि I was sleeping, ठीक है, आगे देखते हैं, आठमा कोईस्टिन क्या है, आई, आई के बाद dash home at midnight, बताईए, आई के बाद reached आएगा, या was reaching आएगा, यानि was reaching का मतलब हुआ, कि मैं आधी रात को घर पहुँच रहा था या पहुँच रही थी, समझना नहीं आ रहा, I reached home at midnight, मैं आधी रात को घर पहुचा, या घर पहुची, जिस टाइम बोला, मालों आधी रात को कोई पहुचा, फिर दोसरे दिन, जो है, अपने साती से बोला, तो क्या बोलेगा, I was reaching home at midnight, यह वास क्या है, कोई continuous के बारे में बताता है, यहाँ परफेक्ट होगा, I reached, when I reached home at midnight, मैं घर पहुचा कब, आधी रात को, यह कब बोला है दोसरे दिन, और पास्ट सिंपल जब बोला जाता है, बोलते टाइम, ओ काम हुआ आमल पूरा हो जाता है, समझ में आ गया, आगे है you, उसके बाद days a lot, by this time, next year, a lot यानि बहुत सारा, by this time, यानि इस वक्त तक, next year, यानि अगली साल, next, अब देखिए, मैं बोल दिया पहले से, अगर कहीं last आ गया, क्या आ गया, last, हम कहां जाएंगे, पास्ट की तरह, फट से, अगर कहीं next आ गया, अगर कहीं next आ गया, यानि अगला मुस्तक्बिल की बात हो गई, तो फ़ॉरान कहां भाग के जाएंगे हम, future tense में, तो इन दोनों में एक charge है, will have, एक है change, एक will have changed, बताइए काउं सा ही होगा, will वाला, you will have changed a lot by this time next year, यानि कोई बता रहा है, कोई पेशिन गोई आप से कर रहा है, कि अगली साल, इस टाइम तक, you have changed a lot, तुम बहुत जादा बदल जाओगे, समझ में आ गया, कहीं भी next आ गया, तो हम future को तलाश करेंगे, will ya shell को, ठीक है, आगे चलते हैं, एक और बाकी, दस नंबर क्या है, she has bought some cloth, उसने कुछ कपड़े खरीदे, यानि खरीद चुकी है, ठीक है, she does herself a blouse, बताएए, make, यानि she, she make herself a blouse, अपने आप से एक blouse बनाती है, यानि she is going to make herself a blouse, यानि ओ बजाते खुद एक blouse बनाने जा रही है, बताएए, देखिए, यहाँ is, is going to, एक कोई चीज़ फूचर में करेगी, उसके लिए भी इस तरह से यूज़ करता है, यानि is going, यानि present continuous, उसके बाद यह आएगा, to, infinitive बनाने के लिए, उसके बाद मे यानि she has bought some cloth, she is going to make herself a blouse, यानि उसका पलान है कि बजाते खुद वो एक blouse बनाने जा रही है, यानि is going वाला आपका सही होगा, ठीक है, इस तरह से दस जुमले बने बता दिया, आपका पूरा grammar, जो है, revision आगे, आप कुछ और previous question देखिए, रहें किस तरह से आपका पूछा जाएगा, ताकि बिर्कूल tenses जो पूरा बारा है, उसके हर एक concept आपका clear हो जाएगा, choose the correct answer, क्या है, from his past experiences, यानि अपने पिछले तजर्बे से, I knew, मुझे पता चला, diet की drinking, यानि drink करना, यानि शराप पीना, drinking, डेश आमेन, can ruin, यानि बरबाद कर सकता है, drinking to ruin a man, drinking could be ruined, यानि बरबाद किया जा सकता है, not ruin, यानि drinking not ruin, बताईए, क्या suitable बनेगा, चारों देखा जाए, सबसे suitable ये वाला बनता है, देखे, आप इसका तर्जमा करके देखे, from his past experience, अपने पिछले तजर्बे से, I knew, मुझे ये चीज पता चली, diet drinking की शराब पीना, can ruin a man, एक आदमी को बरबाद कर देता है, ठीक है, देखेंगे, एक आदमी मुस्तकिल 10 साल तक सराब पी रहा, उसके kidney खराब हो गई, liver खराब हो गया, बुलप्या खराब हो गया, ये सब चीज आदमी बरबाद हो जाता है, ठीक है, तो पहला आपका सही होगा, आगे क्या है, दोसरा क्या है, दा होटेल इस नाट डेश टू सेल लिकर, बताएए क्या आएगा, दा होटेल इस नाट लाइसेंस्ट, लाइसेंस, बीन लाइसेंस्ट, लाइसेंसिंग, देखिए, दा होटेल इस नाट, मिला जुला कर सबसे अच्छा या रहा, पहला, पास्ट में, क्या, दा होटेल इस नाट लाइसेंस्ट, ये असल में जूमला आपका क्या है, प्रिजेंट का है, लेकिन आएक्टिब की जभाएसेंग, अगली क्लास में मैं आएक्टिब पै लाइसेंस्ट टू सेल लिकर, यानि इस होटेल को शराब बेचने के लिए लाइसेंस नहीं दिये गए, आप देखेंगे, यहाँ हैदराबाद में, और सिकंदराबाद में देखेंगे, अक्सर जगा देखेंगे, यहाँ लोग खास तोर पे जो नान मुसलिम हैं, यह लोग शराब ज्यादा पीते हैं, कोई फंक्शन हुआ, कहीं कुछ जाना हुआ, इसलिए आपको शराब की दुकानों के यहाँ भीड बहुत नजर आएगी, चाहें आप सिकंदराबाद देख लिए, हैदराबाद देख लिए, और कहीं भी देख लिए, ज्यादा यहाँ, तो इस तीसरा क्या है, दपार्टी देख, फोर मेन आएंड टू वीमेन, दपार्टी बताये, कंसिस्ट आफ या कंसिस्ट आफ या कंसिस्ट आफ आएगा, या कंसिस्ट आफ आएगा, या इस कंपोजिंग आएगा, या कंपोज्ट आफ आएगा, देखिए सब देखा जाए तो यहां भी वाला सही होगा दपार्टी कंसीश्ट आप यानि पार्टी में कंसीश्ट आप यानि कितनी लोग को पार्टी शामिल करती है 4 men, 4 आदमी and 2 women, 2 आउर्टें यानि 4 मर्द और 2 आउर्टें यानि 6 लोग पार्टी में consists of consists of ठीक है यानि present simple use होगा आगे चल देए आगे है she ought not to have dash him but she did ought to यानि नहीं करना चाहिए था she ought not to have क्या आएगा बताएए she had not to have told आएगा मैंने एक चीज़ पहले बताई कहीं भी अगर have आ गया तो उठा करके वर्ब की third form मार देंगे tell जो है third form नहीं है to be telling यह भी नहीं है to be told नहीं है told है आपका d वाला सही हो गया यानि she ought not to have told him but she did यानि उसे नहीं बताना चाहिए था but लेकिन उसने बता दिया यह कहना चाहिए ठीक है तो have है तो told आएगा देखिए इसको खुद आप हल कीज़े या हल करके खुद ही आप comment box में बताईए कि पांचवे का कौन सा सही होगा इस तरह से अगर आप activity करेंगे तो learning by doing आपके sense ज्यादा यूज करेंगे आप खुद सीखेंगे मैं बताऊंगा तब तक आप सुनते रहेंगे तो इस चीज़ ज्यादा एफेक्टिव ने क्योंकि जो पढ़ने वाला उसको active होना चाहिए आपको पता है learning by doing अगर होती है वोची ज्यादा देर तक बाकी रहती है आगे हम देखते हैं पाच्वा क्या है when आगे क्या है he फिर does a novel a dog barked बताइए क्या आएगा when he read has read is reading was reading देखिये हम देखेंगे तो सबसे अच्छा was reading आएगा क्यों आएगा देखिये when he was reading a novel जब ओ नाविल पढ़ रहा था तो पढ़ने का आमल continuous past में जारी था a dog bark उसी past में पढ़ने के दवरान एप कुत्ता भूंका कुत्ता भूंका जब ओ पढ़ रहा था ठीक है तो क्या आएगा आपका डी वाला सही होगा आगे देखेंगे आगे है after he उसके बाद dash they discuss the problem क्या है after see any leaves और hide left was leaving hide left क्या आएगा has एक है एक hide है देखेंगे after he उसके बाद dash है तो यहाँ आप देखेंगे सबसे अच्छा क्या है आपका hide left क्यों देखेंगे absence देखेंगे after he had left उसके छोड़ने के बाद they discuss the problem उन्होंने problem को discuss किया दो आमल हुए है उसको meeting छोड़ना पहले हो गया meeting से उठके भाग गया है छोड़ दिया जब उसके जाने के बाद उन लोगोंने मिल करके समस्या जो उनका मसला है जो उनकी परिशानी है उसके बारे में discuss किया after he after he had left they discussed the problem समझ में आ गया ठीट आप उड़ है या हाइड है इन दा मॉर्निंग यूजवली यानि आम तवर पर he gets आप मैंने बताया present simple का यूज़ कभी-कभी हाइबिट बताने के लिए होता है यूजवली यूजवली he gets up at 5 o'clock आम तवर पर वह सुबह पांच बज़े उठता है इसके बारे में समझ लीज़े अगर इसके साथ हाइड यूज़ हो गया क्या यूज़ हो गया हाइड यूज़ हो गया तो हाइड के बाद आटोमेटिकली उड़ है बाएगा उड़ है और अगर पैसिब में है उड़ है बीन आएगा ठीक है और कहीं कहीं तसवूर की बात होती है जैसे if I were a king अगर मैं राजा होता तो I के साथ was were में से overuse होता है I would solve the problem उड़ के बाद वर की first form मैं सारी problem को हल कर देता लेकिन यहां क्या कह रहे है if I had the choice यानि पहला आमल नहीं हुआ इसलिए दोसरा नहीं हुआ if I had the choice अगर मैं choice रखता है यानि हकीकत में मेरे पास choice नहीं थी I would have state I am मैं वहां ठहरा रहता इस तरह का होता है तो आप समझ लीजेगा अगर हैड यूज आया तो उड हैप का इस्तेमाल करेंगा अगर ऐसा संटेंस है कि जिसमें इमेजिनेशन जो हकीकत में नहीं है तो उसके साथ उड के साथ वर्व की फश्फ़ाम जैसे इफ आई वर आप प्राइम मिनिस्टर इफ आई वर आज सी यह यानी चीफ मिनिस्टर आई उड सॉल आल प्रॉब्लम ठीक है उड के बाद फश्फ़ाम आती है जिसमें इमेजिनेशन पाया जाता है जो चीज हाकीकत में है वह हैड आएगा पहले इफ वाले में और उसके बाद एक कामा आता है बाद वाले में क्या आता है उड उड है उड हैप के बाद वर्व की थाट फॉर्म आती है तो उड हैब यानी सी वाला आपका सही होगा आगे चलिए इट इस अनलाइकली डाइट ही डाइस एवरी रेस कहते हैं यह चीज अनलाइकली यानी बे थुका है अनलाइकली क्या होता है अन्होनी है यानी जिसका कयास नहीं लगाया जा सकता था इट इस अनलाइकली यानी यह अन्होनी चीज है यानी बस हो गई किसमत की बात है it is unholy that he wins every race की ओ हर race यानि जो दौर का competition है हर race ओ क्या है ओ जीतता है तो क्या आएगा she wins ठीक है दस्वे नमबर पर क्या है ही उसके बाद 10 है अन्वेल सिंस एस्टरडे मैं पहले बता दिया था की अब सी अन्वेल सिंस एस्टरडे वहां सिंस एस्टरडे वह कल से क्या है ठीक नहीं है तो क्या आएगा यह आएगा कि यह वाज आएगा है स्पीद मैं कहें बताया ना हैट बीन यह अगर कही छिन्स आ गया यह पॉर आ गया आलगा वहरण कहा भागिएंगा पर्फेक्ट कांटिनुेस में जाईगा ठीक है since या for yesterday के बाद हुआ तो आप past में क्योंकि yesterday किसको बताता है past ही को बताता है तो had been यानि डी वाल आपका सही होगा आगे और देख लेते हैं choose the correct sentence I was laying down when the door will rang जब घंटी वजी तब मैं सो रहा था I have been laying down when the door will rang I have been laying down इसके बाद क्या आता है since या पार आएगा इसलिए गलत हो गया I am laying यहां क्या है rang मतलब past की बात हो रहे हैं तो इसलिए प्रिसेंट वाला गलत हो गया I could be a भी गलत मिला जुला कि आपका पहला सही हो गया यानि जब घंटी बजी तब उस टाइम में सो रहा था यानि घंटी बजने से पहले से मेरा आमल जारी था past tense आगे है क्या है correct sentence को choose करना जैसे he comes from a good family वो अच्छे परिवार से अच्छे फेमली से आता है दो कहीं दो यूज होता है कहीं आल दो यह क्या है एक contrast दिखाता है यानि एक दोसरे का opposite दिखाता है दो आ गया या कहीं आल दो ठीक है यानि वो अच्छे फेमली से है फिर भी यानि होने के बावजूद भी क्या है he works वो काम करता है from a factory यानि घटी या छोटी से फेक्टरी में labor का काम करता है हाला कि अच्छे फेमली से सही है कि नहीं यह तो मुझे सही लगता है he comes in a good family though he works in a factory ठीक है तो बताए he comes from आएगा या इन आएगा he comes in a comes in a good family वो अच्छे परिवार में देखिए इन वाला तो सब गलत है तो from वाला सही होगा he comes के बाद from a good family वो अच्छे परिवार से आता है ठीक है तो पहला आपका सही हो गया आगे क्या है choose the correct sentence correct sentence जुनना है क्या है उसमें उसमें एक है he had gone to England last week ठीक है यह तो मुझे समझ में आ रहा है क्योंकि last लगा है तो पास्ट की बात हुई है he gone to England last week वो last week England गया he goes अब goes present है तो last के साथ present कभी नहीं आएगा इस तरह से आप eliminate करना शीख लेंगे तो सही करके आएगे he went to England last week यानि पास्ट सिंपल देखिए यह भी सही लग रहा यह भी सही लग लेकिन last week वो पिछले हपता पिछले सपता पिछले हपता England जा चुका था तो यह आपका कौन सा सही होगा यह वाला सही होगा ठीक है अब यहाँ से correct आउर करना है जैसे आपको पता है अचे तो यह आप देखेंगे यह होता है और आपको पता है और इस ही के साथ अगर पहिला दीट से पहिला जो है फिर्पोरिंग इसरा है अगर पास्ट में है तो आगे वाले पास्ट ही में यूज्ज पर करते है तो इस तो कभी नहीं होगा ठीक है अगर वाज भी नहीं होगा और हैस बीड नहीं होगा क्योंकि complaint क्या है पास है मिला जुला करके डी होगा दा में कंप्लेंड यानि आहम सिकायत है कि डायت His cycle had been stolen कि उसकी cycle चोरी कर ली गई है ठीक है यह कि उसकी cycle पेलचोरी कर लिगाई थी त्लि अलचोरी कर ली द्र इतना कर लेते हैं को यही सेम नहीं सकता लेकिन पैटन यही रहेगा पिक दा करेक्ट एक्सपिरेशन बताइए कौन सा सही होगा कैन बी एबल टू यह क्या है दिड रादर गो मेड इट कम उड रादर गो यह क्या है कैन बी एबल टू ठीक है वो मिसाल सेट करने में इससे पहले जो संटेंस था ओछूड गया था ठीक है तो कैन बी एबल टू इस तरह से आएगा तो उमीद है कि इस तरह से आज हमने टेंस को पढ़ा किसके जरीए टेंस को मोक टेस के साथ जितना कंसेप्ट का सारे टेंस का किलियर हो गया अगर किलियर हो गया तो एक बार कमेंट बॉक्स में बताएं कि तरीका अच्छा लगा समझ में आया और लाइक करके जाएं ठीक है नए है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इसी के साथ निजाम अकैडमी डबल टू टेलीग्राम चैनल से भी जूड़ जाएं तो बस मेरी दुआए हैं कि आप टी एस्टेट आपका किलियर हो जाए अगली किलास में फिर मुलाकात होगी सलामु आलेक झालाय कर लेसी किलिग दलेकर लेकर लें própर уст में थाएं तो पी साथ ग्रवबले किलिग्राम अकैनल और रहा हैं कि झाल झाल